हेलो फ्रेंड्स, स्वागत करती हूँ आप सभी को अपने यूट्यूब चैनल पे। तो आज मैं आप लोगों के साथ दो DIY आइडिया शेयर करूँगी। तो चलिए देख लेते हैं सबसे पहला नंबर वाला आइडियाज़। तो इसके लिए मैं सूट से बचे हुए टुकड़े का, कपड़े का जो एक टुकड़ा होता है उसका इस्तेमाल कर रही हूँ। सबसे पहले इसकी लंबाई हम निकालेंगे। तो लंबाई जो है वो साढ़े ग्यारह इंच है और चौड़ाई जो है वो साढ़े सात इंच है। तो इसी मेजरमेंट से यहाँ पे मैं कपड़े को ले ली हूँ कट करके। अब सबसे पहले इसको लंबाई के साइड से डबल में फोल्ड कर लेना है, डबल में फोल्ड कर लेंगे। उसके बाद इस तरीके से देखिए ओपन साइड से डेढ़ इंच पे मार्किंग करनी है, वन पॉइंट फाइव इंच पे हम मार्किंग करेंगे बिल्कुल सेंटर में। और ये जो मार्किंग है उसके बाद हमें इसमें हल्का हल्का सा गोलाई देते हुए हमें दोनों साइड से इस तरीके से हल्की हल्की गोलाई देना है, अच्छे से गोलाई दे देंगे। और उसके बाद कपड़े को हम कट कर लेंगे जहाँ से मार्किंग हुआ है वहीं से। कोई भी अगर आपके पास कपड़े का टुकड़ा बचा हुआ है, ब्लाउज से भी बची हुई है, तो उससे भी, उसका भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। अब ये देखिए इस तरीके से हल्का सा राउंड शेप देते हुए हमें कपड़े को कट कर लेना है। ये देखिए गाइस, जहाँ से भी थोड़ा सा कम ज़्यादा लग रहा है तो उसको कट करके हम एक बराबर शेप देते हुए बराबर कट कर लेंगे दोनों साइड से। अब इसको कट करने के बाद हमें इसके साथ ही लेनी है जो शॉपिंग bag होती है उसका इस्तेमाल करेंगे। यहाँ पे देखिए मैं एक शॉपिंग bag का इस्तेमाल करेंगे, बहुत काम की होती है शॉपिंग bag. और अगर आपके पास इस तरीके की शॉपिंग bag आती है तो इसको बिल्कुल भी ना फेंके, बहुत ही काम आता है। अगर आप सिलाई का काम करते हैं, इस तरीके की चीज़ें बनाना पसंद है आपको तो। तो यहाँ पे देखिए ऊपर से भी इसको मैं कट की हूँ, साइड से कट की हूँ और नीचे से भी कट कर लेना है। कट करने के बाद जब हम इसको ओपन करेंगे ना तो एक पीस ये बड़ा सा बन करके रेडी हो जाएगा, सिंगल पीस। और हमें सिंगल की ही ज़रूरत है, डबल में ये फोल्ड है तो डबल में ज़रूरत नहीं है, इसीलिए मैं इसको कट करके और सिंगल फोल्ड कर रही हूँ। अब ये देखिए गाइस इस तरीके से इसकी कटिंग हो चुकी है। अब इसी के ऊपर जो कपड़े का पीस है उसको रखना है। कपड़े का जो पीस है मेन वाला, तो जो उसका सीधा वाला पार्ट है उसको अंदर के साइड रखेंगे, यानी कि दोनों अंदर के साइड रखना है, सीधा वाला पार्ट एक तरफ मिलाते हुए और उल्टा वाला साइड जो है कपड़े का वो बाहर ऊपर के साइड रखेंगे। अब इस तरीके से पिन अप करने के बाद मैं इसको कट कर लेती हूँ। चारों साइड से अच्छे से कट कर लेना है। ये देखिए कट करने के बाद आप देख रहे हैं दो मार्किंग यहाँ पे मैं की हूँ, तो मार्किंग के बीच में सिलाई नहीं लगानी है, बाकी पूरे तर किनारे किनारे पे हमें सिलाई लगा देनी है, दो पॉइंट जितना छोड़ते हुए कपड़े को। यहाँ पे मैं पिन निकाल लेती हूँ और पिन निकालने के बाद जो इसका चारों कॉर्नर है उसको कॉर्नर पे छोटे छोटे से हमें कट लगाने हैं।
ये देखिए, कॉर्नर पे कट लगाने के बाद बाकी चारों साइड भी हमें छोटे छोटे से कट लगा देने हैं थोड़ी थोड़ी दूरी पे, ताकि इसको जब हम पलटे तो बहुत ही फिनिशिंग के साथ इसका लुक देखने में अच्छा लगे। अब ये देखिए गाइस, जहाँ से ओपन पार्ट छोड़ा हुआ है थोड़ा सा, वहीं से हम इस तरीके से इसको पलट करके और सीधा कर लेंगे। ये देखिए, इस तरीके से हम इसको पलट करके सीधा करेंगे। और किसी भी नुकीली चीज़ से देखिए, मैं यहाँ पे बड़ी वाली जो सुई होती है उसी की मदद से यहाँ पे इसका नोक अच्छे से निकाल लूँगी ताकि अच्छे से फिनिशिंग आ जाए। ये देखिए, इस तरीके से हम थोड़ा थोड़ा करते हुए इसका नोक निकाल लेंगे चारों साइड से। अब ये देखिए गाइस, इस तरीके से पलटा चुका है और जहाँ से थोड़ा ओपन साइड था उसको भी अंदर के साइड फोल्ड करते हुए और बाकी चारों साइड इस पे टॉप की सिलाई लगा देनी है। सिलाई यहाँ पे लग चुकी है, अब हम इस पे मार्किंग करेंगे। तो ये देखिए, मार्किंग करने के लिए एक साइड से 3.5 इंच पे मैं यहाँ पे मार्किंग कर रही हूँ। तो साढ़े तीन इंच छोड़ करके और हमें मार्किंग करनी है। दूसरी साइड भी साढ़े तीन इंच छोड़ना है और मार्किंग कर लेना है। अब इसको इस तरीके से हम रखेंगे, डबल में फोल्ड करते हुए इस तरीके से हम रखेंगे, नीचे से फोल्ड करेंगे और इसके ऊपर सिलाई लगा देनी है। और इस पर सिलाई लगाने से पहले सेट करके देख लें। मैं यहाँ पे देखिए सेट करके देख रही हूँ कि कहाँ से ये सही से आ जाएगा अच्छे से, क्योंकि कवर भी होना ज़रूरी है। अगर कहीं से भी थोड़ा सा कम ज़्यादा लग रहा है तो इधर उधर कपड़े को सिलने से पहले खसका लें। अब ये देखिए किनारे पे सिलाई लगाने के बाद मैं बिल्कुल इसके सेंटर में भी एक सीधी सिलाई लगा दी हूँ। बिल्कुल सेंटर में बीचों बीच एक सीधी सिलाई लगा देनी है। अब ये देखिए यहाँ पे दो पैकेट बन करके रेडी हो चुका है। अब इसके ऊपर हम अटैच करेंगे इस तरीके से छोटा सा एक टुकड़ा लेना है वेलक्रो का और उसका यहाँ पे मैं इस्तेमाल कर रही हूँ। आप चाहें तो अगर आपके पास वेलक्रो नहीं है तो आप जो चिट बटन आती है उसको भी यहाँ पे अटैच कर सकते हैं। ये देखिए दूसरी साइड भी इसको मैं सील करके बस अटैच कर लेना है। अब ये देखिए गाइस, यहाँ पे मैं वेलक्रो को अटैच कर ली हूँ सील करके और उसके बाद अब इसका इस्तेमाल क्या करना है वो भी मैं आपको दिखा देती हूँ। तो इसको मैं बनाई हूँ खास करके इस्तेमाल करने के लिए जो हमारे पास कार्ड होते हैं, जैसे कि मेट्रो कार्ड, एटीएम कार्ड और आधार कार्ड, उसको इसमें स्टोर करने के लिए मैं बनाई हूँ, क्योंकि इस तरीके से हमारे पास ढेर सारे कार्ड हो जाते हैं जो कि कभी-कभी काम आता है और ऐसे ही पर्स में रखे हुए रहते हैं हम, डेली वाला जो पर्स होता है उसमें। तो इस तरीके से आप स्टोर करके और अलग से एक पाउच में रख सकते हैं। इसको इस तरीके से भी फोल्ड करके आप पैकेट में भी कहीं भी बड़े सा जो थैला उसमें भी डाल करके कहीं भी कैरी करके ले जा सकते हैं। अब देख लेते हैं आइडिया नंबर टू। तो आइडिया नंबर टू के लिए भी देखिए यहाँ पे मैं चार पीस कपड़े का कट की हूँ और चार पीस है, मगर तैयार करके ये दो पीस हो जाएगा। और इसकी जो लंबाई है वो साढ़े नौ इंच है। मैं दूसरे वाले कपड़े को नाप करके दिखाती हूँ, क्योंकि उसको मैं इस्तेमाल की हूँ लाइनिंग के लिए। तो ये देखिए, और लाइनिंग का कपड़ा हम थोड़ा सा ज़्यादा बढ़ा करके ही कट करते हैं। ये इसका मेन कपड़ा है। तो साढ़े नौ इंच लंबाई लेनी है और साढ़े चार इंच इसकी चौड़ाई लेनी है। अब इस तरीके से हम डबल में फोल्ड करेंगे और डबल में फोल्ड करने के बाद ओपन वाला साइड से जहाँ से कपड़ा खुला हुआ है, वहाँ से तीन इंच पे मार्किंग करेंगे और इस तरीके से हल्का सा गोलाई देते हुए इसको कट कर लेना है। अब इस तरीके से राउंड में कट कर लेना है। और कट करने के बाद जो दूसरा वाला कपड़े का पीस है, जो गोल्डन कलर का मैं ये ली हूँ, उसी के ऊपर भी इसको भी रख करके अच्छे से सेट करेंगे और सेट करने के बाद इसको भी हम कट कर लेंगे। अभी देखिए गाइस, इस तरीके से हमें कट कर लेना है। दूसरे वाले पीस को भी सेम तरीके से कट कर लेना है और कट करने के बाद जो लाइनिंग का पीस है और वही वाला सेम जो शॉपिंग bag था उसका मैं फिर से इस्तेमाल करने वाली हूँ यहाँ पे। तो शॉपिंग bag को नीचे रखना है और उसी के ऊपर जो मेन कपड़ा है उसका उल्टा करते हुए रखना है और फिर से हमें लेना है जो लाइनिंग का कपड़ा यहाँ पे मैं ली हूँ वो, यानी कि दूसरे वाले जो कपड़े का पीस है वो लेना है। और इसको इस तरीके से पहले पिन अप कर लेंगे और पिन अप करने के बाद इसी शेप में, जिस शेप में कपड़े की कटिंग हो चुकी है उसी शेप में हमें शॉपिंग bag की भी कटिंग कर लेनी है। ये देखिएगा इस तरीके से कटिंग कर लेंगे। अब कटिंग करने के बाद देखिए नीचे से हमें ओपन छोड़ना है, नीचे सिलाई नहीं करना है, बाकी तीन साइड हमें सिलाई कर लेना है। यहाँ पे देखिए गाइस मैं सिलाई करके रेडी कर ली हूँ और इसको पिन निकाल लेना है। पिन निकालने के बाद इसको हम पलट करके और सीधा कर लेंगे। अब ये देखिए इस तरीके से हमें पलटना है, शॉपिंग bag को अंदर करना है, जो कपड़ा दोनों है वो बाहर के साइड करना है। अब इसके ऊपर टॉप की सिलाई लगा देनी है और नीचे से भी अंदर के साइड थोड़ा सा कपड़े को हम फोल्ड करेंगे और नीचे से भी स्टिच करके फिनिशिंग की सिलाई लगा देंगे। तो इसी तरीके से दोनों पीस को हमें रेडी कर लेना है यहाँ पे। और ये देखिए गाइस दोनों पीस यहाँ पे रेडी हो चुके हैं। अब इसको कैसे बनाना है वो मैं आपको दिखाती हूँ। तो जो गोल्डन कलर का कपड़ा है ना उसको आमने सामने इस तरीके से रखना है और जो हरा वाला है उसको बाहर के साइड रखना है। अब ये देखिए इस तरीके से कपड़े को सेट करने के बाद मैं एक पिन लगा करके अटैच कर दूंगी। अब इसके बाद मार्किंग करनी है। मार्किंग करने के लिए ऊपर से देखिए थ्री इंच पे मार्किंग करनी है। अब एक सीधी लाइन खींच देंगे इस तरीके से और नीचे के साइड से भी थ्री इंच पे मार्किंग करनी है और इस पे भी एक सीधी लाइन खींच देंगे।
ये देखिए, अब दोनों साइड जो है वो साइड को हाफ हाफ इंच छोड़ते हुए मार्किंग करनी है। देखिए, आधा इंच छोड़ेंगे और मार्किंग कर देंगे। अब तीन साइड पे हमें स्टिच कर देना है और एक साइड नहीं करना है, जहाँ पे मैं कट का निशान लगाई हूँ वहाँ पे। देखिए, तीनों साइड यहाँ पे स्टिचिंग हो चुकी है। अब ये देखिए, यहाँ पे ओपन है। अब ये निचला जो हिस्सा है, नीचे वाला जो पार्ट है, उसको इस तरीके से फोल्ड करना है। आप देख सकते हैं मैं किस तरीके से कर रही हूँ। और साइड पे सिलाई लगा देंगे तो ये बंद हो जाएगा। दोनों साइड पे इसी तरीके से सिलाई लगा देनी है। और एक छोटा सा प्यारा सा पाउच बन करके यहाँ पे रेडी हो चुका है। इसमें चैन की भी ज़रूरत नहीं है, आप चाहें तो यहाँ पे वेलक्रो लगा सकते हैं या टीच बटन भी लगा सकते हैं या इसको ओपन भी रख सकते हैं। अब इसको भी इस्तेमाल कर सकते हैं कार्ड रखने के लिए या कॉइन रखने के लिए, आप किसी भी तरीके से इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। इसमें थ्री पाउच आया है, एक दोनों साइड में एक एक पाउच और बिल्कुल बीच में एक पाउच यहाँ पे एक पैकेट बन करके रेडी हो चुका है। तो कपड़े के एकदम छोटे छोटे से जो टुकड़े होता है उसका इस्तेमाल करके मैं यहाँ पे दो पाउच आप लोगों के साथ रेडी की बना करके शेयर की हूँ। दोनों पाउच में से आप लोगों को कौन सा आइडिया ज़्यादा अच्छा लगा है कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। चैनल पे जो लोग नए हैं गाइस प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।